गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं kasuri methi. और फ्रेंड्स, घर पर kasuri methi किस प्रकार से बना सकते हैं, इसके लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, क्योंकि बीच बीच में अगर हम वीडियो को स्किप कर देते हैं तो हमें ठीक से समझ नहीं आ पाता है कि क्या करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बाड़ी में बहुत सारी हरी मेथी उगी हुई है। तो फ्रेंड्स, आपने हमारे पिछली वीडियो में देखा होगा कि जब मैंने मेथी की सब्जी बनाई थी तो उस समय बहुत सारी मेथी लगी हुई थी और अब सारी मेथी बेच दी है भैया ने। और ये मेथी जो उग रही है वो डबल से उगी है। ये देखिए, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं एक बड़ा सा बर्तन लेकर आई हूँ हरी मेथी रखने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तोड़ लेते हैं मेथी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें मेथी की पत्तियाँ पत्तियाँ तोड़नी है। ये देखिए, ज़्यादा बड़ा डंठल हमें नहीं तोड़ना है क्योंकि वो कड़क होता है। और ये देखिए, आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी पत्तियाँ हैं यहाँ पर। तो इस प्रकार से हमें तोड़ना है। और इस प्रकार से तोड़ तोड़ कर हम इस बर्तन में रख लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप इस प्रकार से भी तोड़ सकते हैं मेथी को। अभी नरम मेथी है, ज़्यादा कड़क नहीं हुई है, लेकिन आपको ज़्यादा बड़े डंठल नहीं तोड़ना है। ये देखिए, लेकिन फ्रेंड्स, अगर मेथी कड़क है या फिर आपने मार्केट में से जो मेथी ख़रीदी है उसमें बड़े बड़े डंठल हैं तो आप उसमें से पत्तियां पत्तियां ही तोड़िए। ये देखिए इस प्रकार से।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हमने इतनी सारी मेथी तोड़ ली है, आप देख सकते हैं। देखिए बहुत ही बढ़िया और ताज़ा ताज़ा मेथी है, हमने पत्ती पत्तियाँ तोड़ ली हैं इसकी।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब चलते हैं घर की ओर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हम घर पर आ गए हैं और यहाँ पर हमने मेथी ली है और एक सुपड़ा लिया है। इस सुपड़े में हम मेथी डाल लेंगे और इसको इस प्रकार से झड़ाएंगे, क्योंकि जो भी सूक्ष्म जीव हैं या छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े हैं वो निकल जाएंगे। और ये देखिए, झड़ा करके वापस से हम उसी बर्तन में रख लेते हैं इस मेथी को। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेथी झड़ा ली है, अब इसको धो लेते हैं।
ये देखिए, हमने पानी लिया हुआ है और यहाँ पर मेथी है। तो यहाँ पर हम पानी डाल लेंगे और इसको अच्छे से डुबो डुबो कर धोएंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस बर्तन का पानी फेंक देते हैं और इसको एक बार और धोकर रख लेते हैं और ये मेथी धोकर इसी बर्तन में रख लेते हैं। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर मेथी को हमने दो से तीन बार साफ पानी से धो लिया है और यहाँ पर हमने सूपड़ा ले लिया है। तो अब हम इस मेथी को इस सूपड़े में फैला देंगे इस प्रकार से, क्योंकि सूपड़े में से जो पानी भरा हुआ है मेथी में वो भी निकल जाएगा और हम मेथी को इसी सूपड़े में सूखने देंगे। ये देखिए, इस प्रकार से हमें पतली पतली मेथी फैलानी है यहाँ पर। ये देखिए, मेथी की ज़्यादा मोटी परत नहीं करनी है। आप चाहें तो साफ कॉटन का कपड़ा ले लीजिए और उस पर इस मेथी को फैला दीजिए और सूखने दीजिए, लेकिन यहाँ पर मैंने सूपड़ा लिया है और ये देखिए पूरे सूपड़े में मैंने मेथी को पतला पतला फैला दिया है। ये देखिए इस प्रकार से।
और फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है, हमें इस मेथी को इसी सूपड़े में इसी प्रकार से रखे रहने देना है। और याद रहे, हमें मेथी को छाँव में ही सुखाना है, धूप में नहीं सुखाना है। अगर हम धूप में सुखाते हैं मेथी को तो इसका कलर भी पीला पड़ जाएगा और इसमें से जो खुशबू आती है बहुत ही बढ़िया, वो भी नहीं आएगी। तो इसीलिए हम इस मेथी को छाँव में ही सुखाएंगे। तो फ्रेंड्स, सुबह का समय है और हमें मेथी को इसी प्रकार से छाँव में रखे रहने देना है और बीच-बीच में हम इसे पलटते भी रहेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं शाम हो गई है और मेथी को आप देख सकते हैं इस प्रकार से मुलायम हो गई है, हल्की हल्की सूखी है, पूरी तरह से नहीं सूखी है। तो हमें इसको दूसरे दिन भी सुखाना पड़ेगा छाँव में, लेकिन अभी मैं इसको घर के अंदर रख देती हूँ क्योंकि बाहर ओस गिरेगी तो जो है मेथी गीली हो जाएगी, तो इसलिए मैं घर के अंदर रख देती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं दूसरे दिन की छाँव में इस प्रकार से मेथी सूख गई है। आप आवाज़ से पता लगा सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स अभी सुखाने का सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ है, इसमें अभी भी कुछ नमी बाकी है। तो इसकी नमी को ख़त्म करने के लिए हमें धूप में सुखाना होगा। और जब हम इसको धूप में सुखा लेते हैं तो ये बीच में जल्दी ख़राब भी नहीं होती है और आप इसको एक साल से लेकर दो तीन साल तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने एक दो घंटे के लिए मेथी को धूप में सुखा लिया है। देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से मेथी सूख कर तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप जब भी घर पर kasuri methi बनाएं तो इस विधि को ज़रूर अपनाएं, क्योंकि मेथी सूख जाती है लेकिन जब तक हम इसको धूप नहीं दिखाते हैं एक दो घंटे की तो इसकी नमी ख़त्म नहीं होती है और इसके ख़राब होने के चांसेस भी रहते हैं। तो इसीलिए आप छाँव में सुखाने के बाद एक दो घंटे की धूप ज़रूर दिखाएं। और ये देखिए, आप देख सकते हैं बिल्कुल हरा कलर है और बहुत ही बढ़िया इसमें से खुशबू आ रही है, बिल्कुल मार्केट की तरह kasuri methi बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें।
और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाकर आल के बटन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि जब भी वीडियो अपलोड की जाए तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।